तो hello friends, welcome to my YouTube channel. आप देख रहे हैं pkcpiyush tech और मैं हूं आपके साथ पीयूष। तो मैंने अपने gaming laptop से रिलेटेड एक वीडियो डाला था कि मैंने मतलब कौन कौन सा मतलब कौन सा gaming laptop मैंने लिया है और कौन सा बेस्ट होता है, मेरे पास कौन सा है, उससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो डाला था। लेकिन मेरे पास मतलब उसके बाद दिमाग में मेरे ये आया कि मैं आपको 10 ऐसे लैपटॉप्स बता दूं जो बहुत बेस्ट है और आपको बहुत कम रेट में मिल जाएंगे।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ top 10 best gaming laptops under your under everyone's budget, under everyone's budget मतलब लाख डेढ़ लाख का भी laptop नहीं है वो, और इतना भी कम नहीं है कि तीस चालीस हजार में मिल जाए। मतलब चालीस हजार से लेके अस्सी हजार के बीच में आपको ये सारे लैपटॉप्स मिल जाएंगे। हो सकता है इसमें से ऐसा भी हो कि पूरा पूरी चालीस हजार ले, उससे ज्यादा भी ना ले। तो चलिए वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखिएगा और चैनल पे नए हो तो भाई Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हमारा जो पहला laptop है उसका नाम है Lenovo IdeaPad gaming laptop. तो इसमें जो है पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, इसमें जो है विंडोज़ 11 मिलता है आपको पहले से। तो विंडोज़ 12 में जब आएगा विंडोज़ 12 में अपग्रेड कर सकते हो आप। और यहाँ पे आपको मिलता है प्रोसेसर AMD Ryzen 7 का। तो ये बहुत अच्छा प्रोसेसर है किसी भी gaming laptop के लिए और किसी भी editing के लिए। कोई भी editing आप इसमें कर सकते हो बहुत आसानी से, और gaming खेल सकते हो। लैग ज़्यादा नहीं कर, लैग करेगा ही नहीं, मुझे नहीं लगता लैग करेगा, क्योंकि राइजन 7 का प्रोसेसर बहुत ज़्यादा होता है। और इसमें आपको 15.6 का डिस्प्ले मिलता है, एंटी ग्लेयर डिस्प्ले, जिसमें आपको मतलब दाग उग नहीं लगेगा और बहुत अच्छा डिस्प्ले। ये डिस्प्ले बहुत अच्छा है, डिस्प्ले में जो आपको क्वालिटी मिलेगा ना वो टॉप क्लास होने वाली है। और यहाँ पे 100% ये आरजीबी है, पूरा आरजीबी आपको यहाँ पे क्या बोलते हैं कीबोर्ड आरजीबी मिलेगा, नीचे से पूरा आरजीबी है, ये कीबोर्ड इसका पूरा आरजीबी है। और यहाँ पे आपको एगो मिल जाता है एक्सबॉक्स का gaming पास मिलता है इसके अंदर आपको। और यहाँ पे आपको इसका जो टच पैड है, इसका जो टच पैड है उसमें ट्वेंटी इंटू सेवन एम एम का टच पैड है आपका यहाँ पे, मतलब बहुत बड़ा टच पैड है जहाँ पे आप एक gaming खेल सकते हो बेसिकली। और आपको यहाँ पे जो वर्डिंग्स मिलती है ना इसके अंदर, वो वर्डिंग्स जो है gaming वर्डिंग्स है, मतलब gaming टाइप का वर्डिंग्स मिलता है आपको इसके अंदर। और आपको इसके अंदर Nahimic audio for gamers, Nahimic audio for gamers, gamers समझे, जब आप इसकी ऑडियो को सुनोगे तो ऑडियो अगर लेफ्ट साइड की ऑडियो तो लेफ्ट साइड से आएगी, राइट साइड की ऑडियो तो राइट साइड से आएगी। इस टाइप का ऑडियो मतलब आपको मिलता है कॉन्फ़िगरेशन इसके अंदर। और यहाँ पे सिक्सटीन जी बी का D D R four three thousand two hundred M H G का आपको ग्राफिक्स वो मिलता है, क्या बोलते हैं, रैम मिलता है सोलह जी बी का। और यहाँ पे आपको मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी ब्राइटनेस के साथ और बहुत अच्छे क्वालिटी और फंक्शंस के साथ ये मिलता है। और इसका जो हार्डवेयर है, जो बाहर में इसका जो हार्डवेयर है जिससे ये बना हुआ ये बहुत सॉलिड है। तो आपको इसकी चिंता लेने की ज़रूरत नहीं है कि ये बहुत जल्दी टूट जाएगा या कुछ हो जाएगा इसको। और इसका आप ड्रॉप टेस्ट भी कर सकते हो। ड्रॉप टेस्ट इसके में दिया हुआ है और इसमें सारे पोर्ट्स आपको मिलते हैं। आप इसमें से एप्पल फ़ोन को भी कनेक्ट कर सकते हो अगर आपके पास कोई और मतलब यूएसबी या किसी और कनेक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें सी टाइप कनेक्टर भी दिया हुआ रहता है। तो इसमें आपको इतना कॉन्फ़िगरेशन मिलता है और ये बहुत बेस्ट है एज अ प्राइस रेट हम लोग इसको देखेंगे तो ये बहुत बेस्ट आपको मिल जाता है। इसको मतलब रेट आपको मिल जाता है फिफ्टी नाइन थाउजेंड में समथिंग में। तो अगर ऑफर ऑफर में लोगे तो आपको मिल जाएगा पचास हज़ार में। पचास हज़ार में आपको ये laptop लगभग लगभग में मिल जाएगा। तो चलिए हम चलते हैं अब अपने सेकेंड laptop की ओर। हमारा जो सेकेंड laptop है उसका नाम है Acer Aspire seven gaming laptop. इसमें आपको प्रोसेसर मिलता है इंटेल का कोर आई फाइव और ये भी टेंथ जनरेशन आपको मिल जाता है। टेंथ जनरेशन वाला laptop है ये और आपको यहाँ पे मिलता है विंडोज़ 11, मतलब इसके अंदर विंडोज़ 11 प्री डाउनलोडेड रहेगा, मतलब पहले से डाउनलोडेड रहेगा क्योंकि अब तो सब में विंडोज़ 11 डाउनलोडेड आने लगा है। और आपको यहाँ पे एनवीडिया का G four G T X sixteen fifty graphics card आपको मिल जाता है और यहाँ पे आपको रैम मिलता है फोर जी बी, मतलब एक फोर जी बी रैम मिलता है जो आप अपग्रेड कर सकते हो इन फ्यूचर। ओके, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे आपको sixteen G B of D D R A system memory मिलता है, सोलह जी बी का सिस्टम मेमोरी मिलता है और अपग्रेडेबल मतलब थर्टी टू जी बी तक आप अपग्रेड कर सकते हो। और यहाँ पे आपको एस एस डी मिलता है, पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी मिलता है जिसको आप एक टी बी तक अपना अपग्रेड कर सकते हो, आठ जी बी एस तक अपग्रेड कर सकते हो, अपने हिसाब से अपग्रेड कर सकते हो, एक टी बी दो टी बी तक, ठीक है, वो आप पे डिपेंड करता है। और आपको यहाँ पे मिल जाता है 15.6 इंच का डिस्प्ले। और यहाँ पे आपको एक और चीज मिलता है with IPS in plane switch, मतलब इन प्लेन स्विचिंग। तो यहाँ पे आपको बहुत सारा टेक्नोलॉजी इसके अंदर मिलता है। और फुल एच डी डिस्प्ले, ये पूरा एच डी डिस्प्ले, इसमें आपको ग्राफिक्स बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे जो लैग बिल्कुल नहीं करेगा। और ये बहुत अच्छा मतलब laptop है। एसर का है तो एसर का laptop बहुत अच्छे होते ही है gaming के तौर पे और editing के तौर पे बहुत लोग इस्तेमाल करते हैं एसर का laptop, ए सी ई आर। तो यहाँ पे बेसिकली इसका रेट अभी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ है, तो ठीक सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ आपको में नहीं मिलेगा, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ में नहीं, कुछ ऑफर ऑफर लग के पचपन या पचास में आपको मिल ही जाएगा। तो पचपन तक में मिल जाएगा अगर आप ऑफर में लोगे तो, वरना इसका नॉर्मल रेट सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ है। तो आपको अगर ये laptop पसंद आए तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और ये ज़्यादा वेटेज वाला laptop भी नहीं है, 200 किलो का laptop है, 2.15 केजी का laptop है, ये बहुत हल्का laptop है। और इसमें भी आपको सी पोर्ट मिल जाता है जिससे आप अपना, अगर आपके पास आईफोन है तो आप इससे आईफोन कनेक्ट कर सकते हो थ्रू वायर, मतलब वायर से कनेक्ट कर सकते हो, कुछ भी ले सकते हो। और आईफोन में आप जानते हो सारे laptop में आईफोन कनेक्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता, लेकिन gaming laptop और editing laptop में होना चाहिए। और इसका डिस्प्ले भी बहुत अच्छा है जो आपको काम आएगा gaming करने में। और बेसिकली ये एक editing laptop ज़्यादा है, editing अगर आप इसमें करोगे तो आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। तो चलिए हम चलते हैं अब अपने थर्ड laptop की ओर। तो हमारा जो थर्ड नंबर पे laptop आता है वो है आसूस का टफ gaming laptop F15। तो ये gaming मतलब ये laptop मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ, तो इससे रिलेटेड आपको वीडियो मिल जाएगा मेरे चैनल पे, जो मैंने एक पूरा रिव्यू वीडियो बनाया था, क्योंकि ये मेरा खुद का laptop है तो मैं इसे इस्तेमाल भी करता हूँ और ये बेस्ट लगा मुझे, इसीलिए मैं आपको इसको रेफर भी कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप इसको जाके चेकआउट कर सकते हो बहुत आसानी से। और यहाँ पे आपको इसको विंडोज़ 11 मिलता है और जी टी एक्स का, एनवीडिया का जी टी एक्स का 1660 Ti का ग्राफिक्स कार्ड मिल जाता है आपको। और यहाँ पे आपको बहुत अच्छा डिस्प्ले मिल जाता है 144 हर्ट्ज का। और यहाँ पे आपको प्रोसेसर मिलता है इंटेल कोर आई फाइव जनरेशन, मतलब आई फाइव। और यहाँ पे आपको पूरा जो ये कीबोर्ड है ये gaming कीबोर्ड है और यहाँ पे आपको आर जी बीज मिलता है। बाकी इसके अंदर फैंस लगे हुए, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको देखने को मिल जाएंगी मेरे उस वीडियो में, जिस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या आई बटन पे दे दूंगा, वरना आप डायरेक्ट जाके मेरे चैनल पे भी चेक कर सकते हो, ठीक है। Review video of my laptop करके तो वो आपको मिल जाएगा। आपको यहाँ पे दिखा हुआ आ गया होगा कि किस तरीके से वो दिखेगा। तो मतलब यही है मेरा laptop, थर्ड नंबर वाला laptop, जिसके बारे में मैंने एक पूरा वीडियो बनाया, तो उसके बारे में अभी रिव्यू देके क्या करूंगा। अगर आपको लेना है और आपको थोड़ा और जानना है इसके बारे में डिटेल में, तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हो। बहुत अच्छा वीडियो मैंने उसमें क्रिएट किया है अपने laptop से रिलेटेड, तो आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको gaming और editing करना है तो ये laptop भी बहुत बेस्ट है, क्योंकि मैं इसे खुद इस्तेमाल करता हूँ, तो इस्तेमाल किया हुआ laptop तो भाई मैं बोल ही सकता हूँ कि बेस्ट है। तो चलिए हम चलते हैं अब अपने फोर्थ गेम की ओर। तो अब हमारा जो फोर्थ laptop है उसका नाम है Asus VivoBook S fourteen S four three three F L. तो ये मतलब एक ऐसा मतलब, laptop है जो आप ऑफिस वर्क के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, editing के लिए भी ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें बेसिकली gaming अगर आप चाहो तो मे बी ना हो, ना हो मतलब हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। मतलब gaming का उतना मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो है आपको ग्राफिक्स कार्ड दो ही जी बी का मिलता है, ठीक है। और जी मतलब एनवीडिया का जी फोर्स का ग्राफिक्स कार्ड है, प्लस दो जी बी का ग्राफिक्स कार्ड आपको इसमें मिलता है, प्रोसेसर है एनवीडिया का। और यहाँ पे आपको रैम मिल जाता है, आठ जी बी का रैम मिलता है। और यहाँ पे आपको पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी मिलता है और विंडोज़ टेन मिलता है आपको। और यहाँ पे कोर फिफ्टीन मतलब इंटेल का कोर फिफ्टीन आई फाइव है इसके अंदर प्रोसेसर। और इसका मतलब रेट आपको पड़ जाएगा आपको करीबन में फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ अगर आप ऑफर में लोगे तो आपको मिल जाएगा ये, मतलब फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़, फिफ्टी या फोर्टी फाइव तक में आपको ये laptop मिल जाएगा। और अगर, अगर आप ऑफिस वर्क करना चाहते हो, बहुत सारे चीज़ें को देखना, देख के चलना चाहते हो, तो ये laptop बहुत अच्छा है। यहाँ पे आपको फोर्टीन इंच का डिस्प्ले मिलता है और यहाँ पे आपको मतलब लगभग आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं, ऐसा नहीं है कि इसमें सब कुछ चलेगा नहीं, सब कुछ चलेगा, ठीक है। और चलिए हम चलते हैं अब अपने फिफ्थ laptop की ओर। अगर आप ये लेना चाहते हो तो आप ये ले सकते हो एज अ फ्रीलांसर, अगर आप लेना चाहते हो तो ये बहुत अच्छा laptop पड़ जाएगा आपको। तो चलिए हम चलते हैं अपने फिफ्थ laptop की ओर। तो अब हमारा जो फिफ्थ नंबर वाला laptop है उसका नाम है एम आई नोटबुक 14। तो ये जो मतलब laptop है ये भी बहुत अच्छा laptop है, ये आपको चालीस हज़ार तक में मिल जाएगा। और इस ये टेंथ जनरेशन इंटेल का कोर आई फाइव, इसके अंदर भी कोर आई फाइव है, एनवीडिया का जी फोर्स का ग्राफिक्स कार्ड है, एम एक्स टू फिफ्टी, और यहाँ पे आपको पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी मिल जाता है और आठ जी बी का D D R four RAM. तो अगर आपको एक अच्छा editing करना है सस्ता laptop में तो ये बहुत अच्छा laptop रहेगा। बस थोड़ा सा इसमें ये होता है कि इसमें लैग बहुत ज़्यादा करता है, मतलब लैग डिले होता है इसमें, मतलब स्क्रीन डिले होता है और थोड़ा थोड़ा इसमें कुछ कुछ प्रॉब्लम्स है डिलेइंग का, तो डिले होता है। अगर आपके पास पैसे कम है या अगर आप सस्ता laptop लेना चाहते हो बेस्ट में तो आपको ये मिल जाएगा। चालीस हज़ार का है, लेकिन अगर ऑफर ऑफर में लोगे तो तीस हज़ार तक में आपको ये laptop मिल जाएगा बहुत आसानी से। और इस laptop के बारे में आपको सारा डिटेल्स लिखा हुआ दिख गया होगा और ज़्यादा मैं इस laptop के बारे में नहीं बोलूँगा, इसके अंदर उतना स्पेसिफिकेशंस नहीं है, तो आप इसको भी चेकआउट कर सकते हो अगर आप एक best laptop लेना चाहते हो तो कम रेट में। तो ये कम रेट के तौर पे मैंने एक laptop बता दिया बस कम रेट के तौर पे। तो चलिए हम चलते हैं अपने सिक्स नंबर वाले laptop की। तो अब हमारा जो सिक्स नंबर वाला laptop है उसका नाम है Lenovo ThinkBook 14 generation 2। तो यहाँ पे आपको इंटेल का कोर आई फाइव प्रोसेसर मिलता है, मतलब आई फाइव मिल जाता है, आई सेवन तक आप लेके जा सकते हो इसको। और यहाँ पे अप टू विंडोज 11, मतलब विंडोज 11 प्रो आपको इसमें डाउनलोडेड मिलता है, जो एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे मिल जाता है 14.0 एफ एच डी का मतलब स्क्रीन डिस्प्ले, जिसमें अल्ट्रावायलेट रेज, मतलब अगर आपको मतलब लाइटिंग पड़ रही है तो वो लाइटिंग रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, वो लाइटिंग मतलब रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, कोई भी लाइट अगर उसके ऊपर पड़ेगा तो वो रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, जिससे ये डिस्प्ले बहुत बेटर होता है। और इसका बैटरी का जो लाइफ है वो 45 वॉट का है, जो 64 आवर्स तक आपको कंटिन्यूअसली आप चला सकते हो, 6 आवर्स तक, 6 आवर्स तक कंटिन्यूअसली चला सकते हो। और डॉल्बी का, डॉल्बी का, डॉल्बी का यहाँ पे ऑडियो ग्राफिक्स है, तो यहाँ बहुत अच्छा वाला ऑडियो आपको मिलता है। और ये इसमें एक खासियत है कि यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है इसके अंदर, तो जिससे आप फिंगरप्रिंट सेंसर लगा सकते हो, जो आपको पासवर्ड का जरूरत नहीं पड़ेगा और जल्दी जल्दी ये ऑन हो जाएगा, जो इसकी टेक्नोलॉजी को एक लेवल अपग्रेड करता है। आपको यहाँ पे ब्लूटूथ भी मिलता है जो 5.1 रेंज तक जाता है, और यहाँ पे आपको 16 जीबी का रैम मिलता है, मतलब इंटरनल स्टोरेज मिलता है, 16 जीबी का इंटरनल स्टोरेज और 4 जीबी का रैम मिलता है आपको इसके अंदर। और आपको इसके अंदर प्राइवेसी सिक्योरिटीज और बहुत सारी चीज़ें हैं जो अच्छी अच्छी है, मतलब अच्छा मिलता है आपको इसके अंदर। और यहाँ पे तो इंटीग्रेटेड इंटेल, इंटेल का जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड है वो बहुत होता है आपके लिए एक बार के लिए, अगर आप गेम वोम खेलना चाहते हो तो। लेकिन अगर आप चाहो तो कोई अच्छा ग्राफिक्स कार्ड भी इसके अंदर डलवा सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। इसके अंदर आपको सी टाइप का पोर्ट और बहुत सारे अलग अलग पोर्ट्स मिल जाते हैं जो आपके लिए बहुत बेटर रहते हैं। तो वो आप यहाँ पे मतलब बहुत सारे लैपटॉप्स में इस टाइप के पोर्ट्स नहीं मिलते, लेकिन इसमें मिल जाता है आपको, तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। इस laptop को इसीलिए चेकआउट कर सकते हो क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे पोर्ट्स भी मिलते हैं, जो एक मतलब यूट्यूबर के लिए या किसी भी जिस जिसको भी ज़्यादा वीडियोस का काम रहता है उसके लिए बहुत अच्छा laptop है। और अगर आप इसकी प्राइसिंग की बात करो तो प्राइसिंग में ये 57,000 का आता है, लेकिन अगर आप इसे ऑफर में लोगे तो ये आपको समथिंग 50 और 48 के बीच में मिल जाएगा, 48 50 के बीच में मिल जाएगा। तो चलिए हम चलते हैं अपने सेवेंथ नंबर वाले laptop की। तो अब हमारा जो सेवन नंबर वाला laptop है उसका नाम है Dell G five fifteen S E Ryzen. इसके अंदर राइजन का राइजन 5 का कोर प्रोसेसर लगा हुआ है और क्या बोलते हैं इसके अंदर आपको आठ जी बी का रैम मिल जाता है, five hundred twelve G B का एस एस डी मिल जाता है और विंडोज़ 10 आपको मिल जाता है होम में। तो आप इसको अपग्रेड करके विंडोज़ 11 कर सकते हो। और सिक्स जी बी का यहाँ पे छः जी बी का आपको ग्राफिक्स कार्ड मिलता है A M D Radeon R X की तौर पे मतलब मिलता है। और यहाँ पे 15.6 इंच का डिस्प्ले है, सिल्वर कोटेड होता है ये पूरा laptop. और बेसिकली देखिए ये जो laptop है ना ये बहुत अच्छा है editing और आ, क्या बोलते हैं editing और gaming के लिए, सबसे ज़्यादा gaming के लिए, gaming लाइव स्ट्रीमिंग अगर आपको करना है उसके लिए तो और ज़्यादा बेस्ट है। तो एक तौर पे मान सकते हो ये थोड़ा महंगा laptop मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ, ये 75,000 का laptop जो आपको होलसेल में भी 70 या ऑफर ऑफर जो, जो भी में भी 70,000 तक में ही मिलेगा। तो इस laptop को अगर आप चाहो तो ले सकते हो अगर आपके पास अच्छा खासा बजट है तो। और आपको ये laptop फ्लिपकार्ट या ऑनलाइन कहीं पे भी मिल जाएगा बहुत आसानी से। ये laptop बहुत हाईफाई है और बहुत मतलब इसके अंदर प्रोसेसर और बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें हैं जिसके कारण ये laptop बहुत ज़्यादा हाई है। और दूसरा बात इसके अंदर जो मतलब प्रोसेसर, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर इसका जो मिलता है वो बहुत अमेजिंग है, जो आप उसके जिससे आप अपना gaming, editing और हर एक चीज़ कर सकते हो। मैं लिख के देता हूँ हर एक चीज़ कर सकते हो, क्योंकि खर्चा करोगे तो सब कुछ मिलेगा ही। और यहाँ पे आप अपना क्या बोलते हैं, अगर आप चाहो तो एप्पल का जो फ़ोन है उसका भी कनेक्टर इसमें मिलता है, सी टाइप कनेक्टर। तो अलग-अलग टाइप्स के पॉट्स भी इसमें बहुत ज़्यादा मिलते हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हो, जिसके लिए आपको कोई और पॉट लेना नहीं पड़ेगा। तो चलिए हम चलते हैं अब अपने एट्थ नंबर वाले laptop की। तो हमारा जो 8 नंबर वाला laptop है उसका नाम है M S I G G F seven five thin ten S E gaming laptop. तो ये laptop बहुत लोग मतलब मतलब यहाँ पे मेरे दोस्त लोग में ही 2-3 लोग इस्तेमाल करते हैं ये वाला laptop, सेम laptop, क्योंकि ये laptop में अगर आप अगर चाहो तो editing, gaming दोनों कर सकते हो बहुत आसानी से। अगर आप editing में प्रीमियर प्रो चलाना चाहो या कोई भी हाई मतलब हाई क्वालिटी वाला सॉफ्टवेयर चलाना चाहो चला सकते हो, पूरा फुल ग्राफिक मतलब फुल फ्रेम में।
और अगर आप चाहो तो फुल ग्राफिक्स में, अल्ट्रा एचडी ग्राफिक्स में आप इसमें गेम खेल सकते हो। बस इसमें एक ही प्रॉब्लम आता है, छोटा सा प्रॉब्लम जो लाइव स्ट्रीमिंग के तौर टाइम पे आता है। लाइव स्ट्रीम के टाइम पे ये थोड़ा सा लैग कर सकता है, हो सके तो। लेकिन यहाँ पे आपको इसमें मुझे नहीं लगता है ज़्यादा लैग करेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको 512 जीबी का एसएसडी मिल सकता है जो आप एक टीबी तक कर सकते हो। वहाँ पे आपको फिर इंटेल का टेन जनरेशन का कोर आई फाइव का प्रोसेसर मिलता है और यहाँ पे आपको ग्राफिक्स मिल जाता है एनवीडिया का G four G T X sixteen fifty graphics card और फोर जी बी रैम मिलता है इसके अंदर आपको, और विंडोज टेन मिल जाता है। इसका जो डिस्प्ले है वो 17 इंच का है और इसके अंदर जितना भी मैं बोलूँ, जितना भी बोलूँ, बहुत ज़्यादा ही सेल रहता है, बहुत ज़्यादा ही ये ऑफ में मिल जाता है। 58,000 का laptop है, लेकिन ये आपको मिल जाएगा मुझे लगता है 50,000 के अंदर में ही। तो 50,000 या 53,000 के बीच में आपको मिल जाएगा ये laptop. तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। एमएसआई का G five seven five thin ten S E gaming laptop, आपको नाम लिखा हुआ दिखा होगा, अभी नहीं दिखा तो आप पीछे जाके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो चलिए हम चलते हैं अपने नाइन्थ नंबर वाले laptop की ओर। यहाँ पे हमारा जो नाइन्थ नंबर वाला laptop है वो एचपी के अंदर आता है, एचपी पेविलियन। तो आप बहुत पहले जानते हो एचपी के laptop और एचपी की जो पीसीज है बहुत ज्यादा पॉपुलर है, पहले हुआ करती थी, अभी भी पॉपुलर है, लेकिन अगर, अगर आप gaming के तौर पे देखो तो बहुत कम मिलती है। लेकिन अगर आप एक बजट laptop में देखोगे gaming के तौर पे तो आपको यहाँ पे एक वो pc मिल, laptop मिलता है एचपी की तरफ से, एचपी पेविलियन, जिसके अंदर राइजन 5 का कोर प्रोसेसर है, फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड एच का, फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एच का। और इसके अंदर भी आपको आठ जीबी का एस एस डी, आठ जीबी, आठ जीबी रैम और फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी का एस एस डी मिल जाता है, जिसके अंदर विंडोज 11 है, विंडोज 11। और यहाँ पे आपको फोर जीबी का ग्राफिक्स कार्ड मिलता है एनवीडिया का जी फोर जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी। और यहाँ पे आपको वही वाला डिस्प्ले मिलता है जो मेरे laptop में है, fourteen, one hundred forty four hertz का डिस्प्ले मिलता है आपको यहाँ पे। और आपको यहाँ पे स्क्रीन जो मिलता है, यहाँ पे मिलता है आपको 15.6 इंच का। यहाँ पे जो 144 हर्ट्ज का जो है ये उसका रिफ्रेश रेट है, बहुत अच्छा रिफ्रेश रेट। और यहाँ पे आपको बहुत सारे अलग-अलग टाइप के पोर्ट्स मिल जाते हैं जो बहुत ज्यादा नॉर्मल लैपटॉप्स में नहीं होते हैं। और यहाँ पे आपको सी टाइप पोर्ट भी मिलता है, जिसमें आप अपना मतलब अगर चाहो तो आईफोन का अगर आप चाहो तो घुसा लगा सकते हो। और यहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा एसएसडी लगाने का ऑप्शन मिलता है, एक्स्ट्रा एसएसडी लगाने का भी ऑप्शन मिलता है। और यहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा सिम लगाने का, मतलब अगर आप laptop में देखते होगे तो एक वो लगता है सिम टाइप का, चिप टाइप का, तो वो चिप भी आप इसमें लगा सकते हो, सिम नहीं चिप, चिप लगा सकते हो यहाँ पे, वो पोर्ट भी आपको इसके अंदर मिलता है। और अगर आप चाहो तो इसके अंदर बहुत अच्छी और तगड़ी gaming कर सकते हो।
जी टी ए 5 जैसे बड़े-बड़े games भी आप इसके अंदर खेल सकते हो बहुत आसानी से बिना लैग के। तो ये laptop बहुत अच्छा है gaming और editing के तौर पे। तो चलिए हम चलते हैं अपने लास्ट और टेंथ नंबर वाले laptop की। तो यहाँ पे हमारा जो लास्ट laptop है उसका पहले तो मैं आपको नाम बता देता हूँ, वो है आसूस की तरफ से आने वाला आसूस रॉग स्ट्रिक्स जी फिफ्टीन। तो इसका पहले मैं आपको बता देता हूँ रेट। इसका जो रेट है आपको 75,000 का एक्यूरेट रेट इसका पड़ता है, लेकिन अगर आप सेल पे लोगे, ये बहुत ज़्यादा सेल पे रहता है और बहुत ज़्यादा इसमें डिस्काउंट्स मिलते रहते हैं और कुछ कार्ड वुड का करके आप अगर लगाओगे तो इसमें आपको टोटल टोटल मिल जाएगा 70, मतलब 70 के बीच में आपको मिल जाएगा ये laptop. और इसके अंदर आपको मिलता है राइजन 7 का कोर प्रोसेसर, 4800H का कोर प्रोसेसर मिलता है इसके अंदर आपको। एनवीडिया का जी फोर जी टी एक्स 1650 का ग्राफिक्स कार्ड मिलता है, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट मिलता है और फोर जी बी का ग्राफिक्स कार्ड है इसके अंदर। और विंडोज 10 और 11 मिल जाएगा आपको इसके अंदर। और यहाँ पे आपको 512 जीबी का एस एस डी मिलता है, 512 जीबी का एस एस डी और आठ जीबी का रैम है इसके अंदर। तो और क्या चाहिए। और इसके पास है 15.6 इंच का डिस्प्ले, मतलब इसके अंदर जो भी आरजीबी है नीचे डिस्प्ले में नीचे आरजीबी मिलता है आपको, कीबोर्ड में आरजीबी मिलता है। और इसमें आप कोई भी गेम खेल सकते हो, कोई भी editing कर सकते हो, कितना भी हाई ग्राफिक्स हो, कुछ भी चला सकते हो। मतलब आपको कोई भी कॉन्फ़िगरेशन चाहिए तो ये laptop एक बार में उठा लो। लेकिन ये थोड़ा महंगा laptop है और आसूस की तरफ से आने वाले लैपटॉप्स बहुत अच्छे होते हैं, ये आपको भी पता है। तो होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। इन 10 लैपटॉप्स में से आप कोई भी laptop ले सकते हो। बीच में मैंने एक दो laptop ऐसे रेफर किए जो ऑफिस वर्क के लिए ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, तो आप उसको चेकआउट करेंगे तो कर सकते हो, वरना वो आप पे डिपेंड करता है। बाकी आप laptop ले सकते हो, मेरा laptop भी ले सकते हो आसूस की तरफ से आने वाला। आसूस और एमएसआई पे आप आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो gaming और editing का मामला में। तो होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दिया और चैनल पे नए हो तो भाई Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye.
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I.